नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको जमालगोटा से होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में बताएंगे। जयपाल एक पौधा है जो आयुर्वेद में गंजेपन, स्वप्न दोष, जलोदरता, लंबे समय से चली आ रही कब्ज आदि के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। इसके बीज मुख्य रूप से विरेचक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, इसलिए इसका नाम परगेविट क्रोटन होता है। इसे हिंदी में जमालगोटा के रूप में जाना जाता है। जमालगोटा के पेड़ की ऊंचाई 15 से 20 फीट होती है, जो उत्तर पूर्व और दक्षिण भारतीय राज्यों में पाया जाता है। इसके पत्ते 2 से 4 इंच लंबे, पतले और चिकने और 3 से 5 शिराओं वाले होते हैं। इसका फूल हरा पीला होता है, प्रकृति में 2 से 3 इंच लंबा होता है। इसका फल 1 इंच लंबा, सफेद और गोल होता है और 3 भागों में बटा होता है। इसके बीज अंडाकार और भूरे रंग के होते हैं और 0.5 से 0.7 इंच तक लंबे होते हैं। बीज के अंदर लाल भूरे रंग का तेल जैसा पदार्थ होता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको विस्तार से बताते हैं इससे जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। नारियल के तेल में जमालगोटा को पीसकर लेप बना लीजिए और फिर इस लेप को अपनी त्वचा पर लगाएं। इससे चर्म रोग या त्वचा से जुड़े रोग खत्म हो जाते हैं। सिर दर्द होने पर जमालगोटा के बीज को पीस लीजिए, फिर पेस्ट बनाकर माथे पर लगाएं। इससे सिर का दर्द दूर हो जाता है। जमालगोटा को गर्म कड़े पर टुकड़े-टुकड़े करके डाल लीजिए और उत्पन्न हुए धुएं को मुंह से अंदर खींचकर नाक से बाहर निकाल लीजिए। यह प्रयोग बार-बार दोहराएं। जले हुए जमालगोटे के टुकड़े को पान में रखकर चबाकर खाना भी अधिक गुणकारी होता है। इससे सांस और दमा में बहुत ही लाभ मिलता है। तिल के तेल में जमालगोटा के तेल की कुछ बूंदें मिलाकर मालिश करने से संधिवात और पक्षपात में बहुत ही लाभ मिलता है। मस्तिष्क ज्वर में भी इससे बहुत ही लाभ मिलता है। सिर के बाल मुंडवाकर 3 चम्मच जैतून के तेल में 1 चम्मच जमालगोटा का तेल मिलाकर मालिश करना इसमें बहुत ही लाभदायक होता है।
मक्खन या शहद के साथ जमालगोटा के तेल की एक बूंद जीभ के रेखे रख देना बहुत ही फायदेमंद होता है। इससे ब्रेन हेमरेज व कोमा में बहुत ही लाभ मिलता है। इसकी जड़ों की बाहरी छाल को गुड़ के साथ मिश्रित किया जाता है। इस मिश्रण को पित्ताशय और पित्त के स्राव को बढ़ाने के लिए मौखिक रूप से लेने की सलाह दी जाती है। यह पीलिया उपचार में भी मदद करता है और सफ़ेद मल को भी कम कर देता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।